दोस्तों, इस दुनिया में जितनी भी चीज होती हैं वो खास और शक्तिशाली होती हैं। आपको बता दें, इसी प्रकार से मधुमक्खी का छत्ता होता है, जिसको मधुमक्खी बड़ी मेहनत और परिश्रम से बनाती हैं। हिंदू पुराने के हिसाब से मधुमक्खी के छत्ता में एक अलग ही दिव्य शक्ति और तांत्रिक शक्तियां छुपी होती है, जिससे आप अपनी मनोकामना भी पूरी करवा सकते हैं। आपने बिल्कुल सही सुना, हिंदू प्रमाणों के हिसाब से मनोकामना पूर्ति के लिए मधुमक्खी का छत्ता सबसे ज्यादा शुभ माना जाता है, जो आपके हर मनोकामना को पूरा कर सकता है, चाहे जितनी भी बड़ी मनोकामना हो उसको आप लोग पूरा करवा सकते हैं सही तरीके का इस्तेमाल करके मधुमक्खी के छत्ते का। दोस्तों, अगर आपके जीवन में धन की कमी है, गरीबी दलित डरता आपका पीछा नहीं छोड़ रही है, शत्रु आपके पीछे पड़ा हुआ है, आपको मानसिक रूप से परेशान कर रहा है, तो दोस्तों अब आपको घबराने की जरूरत नहीं है। मधुमक्खी का छाते का इस्तेमाल करके आप धन की प्राप्ति कर सकते हैं, मनोकामना पूर्ति करवा सकते हैं, शत्रु का नाश कर सकते हैं। दोस्तों, आज आपको मधुमक्खी के छत्ता के बारे में वो जानकारी और चमत्कारी गुण पता चलने जा रहे हैं जो आपको पूरे ब्रह्मांड में कोई नहीं बताया, लेकिन हमारे चैनल पर आपको सारी जानकारी मुफ्त में मिल जाएगी। इसीलिए आपसे सबसे पहले निवेदन है, कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव लिख दें, ओम नमः शिवाय लिख दें, ताकि भगवान भोलेनाथ का आपको आशीर्वाद मिल सके। वीडियो लाइक कर दीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मधुमक्खी के छत्ता में माता दुर्गा का वास माना जाता है। माना जाता है कि माता दुर्गा का वास मधुमक्खी के छत्ता में होता है। मधुमक्खी के जो छत्ता है वह मधुमक्खी बहुत मेहनत परिश्रम से बनाती है। इसमें लाखों मधुमक्खियां की मेहनत लगती है। अब आप एक बात जान लीजिए, जिस जगह दिव्या शक्तियों का वास होता है, मधुमक्खी छाते अपना वहीं पर बनाती है। जैसे पेड़, घर, खाली कमरे जहां पर भूत पिशाच भी होते हैं, वहां पर भी मधुमक्खियां के छत्ता आप लोग का जाएंगे। कई बार आपने देखा होगा, कई ऐसे खाली घर पड़े रहते हैं, वहां पर ऑटोमेटिक मधुमक्खियां जाती हैं, अपना छत्ता बनाकर वापस चली आती हैं। इसका सिर्फ एक कारण होता है, दिव्या शक्तियां या ऐसी शक्तियां जो बहुत ताकतवर होती हैं, वहां पर मधुमक्खियां अपना छत्ता जरूर बनाती हैं। दोस्तों, जिस प्रकार से कोयले की खान में हीरा पाया जाता है, उसी प्रकार से दिव्या शक्ति जहां होती है वहां पर मधुमक्खियां का छत्ता पाया जाता है। कि अगर आपके घर में मधुमक्खी लगातार आ रही है, जा रही है, आपके घर की छत पर मधुमक्खियां ने अपना छत्ता बना लिया है, तो समझ जाइए आपके घर में काला जादू हो रखा है, नकारात्मक ताकत है आपके घर में आ चुकी है। अब आपको सावधान होने की जरूरत है। दोस्तों, मधुमक्खियां अपने छत्ता इसीलिए बनाती हैं है ताकि आपको कष्ट से निवारण मिल सके। तांत्रिक तख्तों को आप लोग इस्तेमाल करके काला जादू, भूत प्रेत इन सबको भाग सकते हैं। मधुमक्खी को छत्ता का आपको बस सही इस्तेमाल समझना होगा। सबसे पहले तरीका यह है कि अगर आपका मैन कहीं नहीं लगता है, आपका कम नहीं चल रहा है, व्यापार नहीं चल रहा है और आपका मैन हमेशा विचलित रहता है, तो समझ जाइए आपके ऊपर काला जादू हो रखा है, भूत प्रेत आपके पीछे पड़ा हुआ है। लेकिन मधुमक्खी के छाते के अंदर जो मोम होता है, अगर वो आप प्राप्त कर लेते हैं और 11 दिन तक अपने कमरे में इसको जलाते हैं, किसी भी दीपक पर रखकर उसे पे आप बाती भी लपेट सकते हैं। सिर्फ 11 दिन अगर आपने ये प्रयोग कर लिया, आपके ऊपर कितनी ही बड़ी काला जादू हो रखा है, कितना ही बड़ा भूत प्रेत आपके पीछे पड़ा हुआ है, वो आपके पीछे से है जाएगा। आपके ऊपर जो काला जादू हो रखा है वो आपके ऊपर से खत्म हो जाएगा। कभी भी भूत आपके पीछे मुड़ के नहीं देखेगा। सिर्फ 11 दिन आपको ये करना होगा। दूसरा आपको बता दें, अगर आप अपनी मनोकामना पूर्ति करवाना चाहते हैं, दोस्तों मनोकामना पूर्ति के लिए तांत्रिक लोग जो होते हैं वह अलग अलग तरीके के प्रयोग बताते हैं, लेकिन हिंदू पुराने के हिसाब से मनोकामना पूर्ति के लिए मधुमक्खी का छत्ता जो होता है वो बहुत ज्यादा शुभ माना जाता है। और अगर आप मनोकामना पूर्ति करवाना चाहते हैं तो मधुमक्खी के छाते का प्रयोग आपको सही तरीके से करना होगा। कैसे, चलिए आपको बताते हैं, ध्यान दीजिएगा। मधुमक्खी के छाते का आपको मोम प्राप्त करना होगा। आपको किसी भी पीपल का एक पत्ता से लेना है और मधुमक्खी के छाते से जो आपने मोम प्राप्त किया है उसको इस आकार में लाना है कि आप पट्टी को उसमें फंसा सकें। आपको सिर्फ इतना करना है और 11 दिन जाकर किसी भी नदी में, ध्यान रखिएगा तालाब नहीं, नदी में इसको परिवहन करना है। आपने 11 दिन मधुमक्खी के छाते से प्राप्त की हुई मोम से जो पीपल का पत्ते को उसमें फंसाया है और 11 दिन तक उसको परिवहन करवाया है, किसी भी नदी में इस प्रक्रिया से आपकी मनोकामना जरूर पूरी होगी। ध्यान रखिएगा, जब आप इस पीपल के पत्ते को और मोम को परिवाहित करवा रहे होंगे, बंद करके अपनी इच्छा जरूर बोलिएगा। लगातार 11 दिन तक इतना करने पर कितनी ही बड़ी आपकी मनोकामना हो उसकी पूर्ति जरूर होगी। हिंदू पुराने में ये साफ साफ लिखा हुआ है। दोस्तों ऐसी जानकारी आपको कहीं भी नहीं मिलेगी, इसलिए आप लोग इस वीडियो को लाइक कर दें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हमारे चैनल पर आपको वो जानकारी मिलेगी जो आपको कहीं भी नहीं मिलेगी। आपका एक रुपया खर्चा नहीं होगा और आपका सारा कम बनता चला जाएगा। दूसरा आपको बता दें, आयुर्वेद की ज्ञान में मधुमक्खी के छाते से जो शहर निकलता है उससे कई तरीके के रोग ठीक हो जाते हैं। उसी तरीके से तांत्रिक भाषा में मधुमक्खी के छाते से गरीबी और दरिद्रता, भूत प्रेत पिशाच सब कुछ दूर भाग जाते हैं।
अगर आप लोग लगातार कर्जे में डूबते चले रहे हैं, आपका पैसा रुकता नहीं है, आप लोग बहुत परेशान हो चुके हैं कि आखिर इस कर्जे को कैसे खत्म किया जाए। अब जो हम आपको तरीका बताने रहे हैं उसको बहुत ध्यान से सुनिएगा। आपको एक लाल कपड़ा लेना है, मधुमक्खी के छाते का मोम लेके आना है, रखिएगा। आपको एक लाल कपड़ा लेना है, इस लाल कपड़े में मधुमक्खी से छाते से जो आपने प्राप्त किया है उसको बंद देना है। अब इसको आपको अपनी तिजोरी या अलमारी में उसे जगह रख देना जहां पर सोना चांदी रुपए रखे रहते हैं। अगर आपने ये रख दिया, हिंदू पुराने के हिसाब से आपके सोने में चांदी में रुपए में वृद्धि होना चालू हो जाएगी। बिल्कुल सही सुना दोस्तों, आप लोगों ने आज भी करोड़पति अरबपति लोग इसी प्रक्रिया को अपनाते हैं और उनके घर में हमेशा धन की बरकत होती रहती है। अगर आप भी चाहते हैं आपके घर में धन के रखकर, तो आप मधुमक्खी के छाते से जो मोम तोड़ के ला रहे हो उसको लाल कपड़े में बंद के अपनी तिजोरी में रख दीजिए। दोस्तों, आपकी तिजोरी में जो भी रखा होगा सोना चांदी रुपए पैसा सिक्का, उसमें आपको बढ़ोतरी देखने को मिलेगा एवं आप अपने कर्जे से मुक्ति पाना चालू हो जाएंगे। जो कर जैसा आप अपने जीवन में रोज परेशान होते चले रहे द, अब उससे आप परेशान नहीं होंगे, उल्टा आपके घर में धन की वृद्धि होना चालू हो जाएगी। इस बात पर कमेंट सेक्शन में एक बार जय महालक्ष्मी जरूर लिख दे ताकि आपको मैन लक्ष्मी का आशीर्वाद मिल सके। अब जो हम आपको तरीका बताने जा रहे हैं, आप उसे अपने शत्रु का नाश कर सकते हैं। कैसे, बहुत ध्यान से सुनिएगा। आपको मधुमक्खी हफ्ते की मोम लेनी है, आपको काली हांडी ढूंढ के लानी है। ध्यान रखिएगा, काली हल्दी ढूंढ के लाइए। इसको मधुमक्खी के जो छत्तीस आपने मोम प्राप्त किए उसमें मिला दीजिए। ये मिलाकर के आपको अपने शत्रु का नाम बोल के किसी भी तालाब में ले जाकर इसको फेंकना है। तालाब नदी में कहीं भी आप फेंक सकते हैं, तालाब नदी नहर में, एवं अपने शत्रु का नाम बोलना है। ग्यारह दिन अगर आपने ये कम कर लिया तो जो शत्रु आपका नाश करना चाहता था, जो आपके पीछे पड़ा था, आपका विनाश करना चाहता था, वह आपको देखकर भी घबराना चालू हो जाएगा। वो आपके नाम से भी कतरने लग जाएगा और वो कोशिश करेगा किसी तरीके से आपसे मित्रता करने की। अगर उसमें सपने में भी आपको नुकसान करने के बारे में सोच लिया, उसको वहां तक डर लगने लग जाएगा। दोस्तों, ये सब जो हम आपको प्रयोग बता रहे हैं ये हिंदू पुराने में साफ साफ लिखे हुए हैं। हिंदू गमे साफ साफ इनका उल्लेख है, जिसको हम लोग छानबीन के लेके आते हैं ताकि हमारे देश के जितने भी हिंदू भाई बहन हैं उनका भला हो सके। लेकिन आपसे एक निवेदन था दोस्तों की हमारा चैनल जो प्राचीन ज्ञान है इसका एक मकसद है जनहित और जैन कल्याण। हम कोशिश कर रहे हैं कि जितने गरीब भाई बहन है उन तक हिंदू पुराणों की वो बातें पहुंचा सके जो उनको कहीं भी सीखने को नहीं मिलती है। इसलिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब तो कीजिए ही कीजिए, इस चैनल को गरीब भाइयों तक पहुंचवा दीजिए ताकि वो गरीब भाई हो या हिंदू भाई बहन हो उनका भी भला हो सके, क्योंकि उनका अगर भला होगा तो आपको पुण्य मिलेगा, आपको पुण्य मिलेगा तो हमको पुण्य मिलेगा और हम सब पुण्य के भागीदार हो जाएंगे। दोस्तों कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव जरूर लिखिएगा और वीडियो लाइक करना मत भूलिएगा।